हाँ जी आज हम जो हमने लेबर कोस्ट वेरियंस निकाले थे तो हम बात करेंगे उसका फर्स्ट पॉइंट लेबर रेट वेरियंस यह क्या होता है वाई इसको एल रवी से दिखाते हैं लेबर रेट वेरियंस पहले फोर्मूल देखें फिर उसके बाद बात करें अपने आप समझ में आ जाएगा जो आपकी स्टेंडर्ड रेट है और एक्च्वल रेट हैं उनके अंतर को एक्च्वल आवर्स को हर्स लिख रहा हूं है एक्च्वल आवर्स से मल्टिप्लाई करोगे तो आएगा फोर्मूला क्या हुआ इस्टेंडर्ड रेट्स माइनस एक्च्वल रेट्स एक्वल टू ओ सुरी इन्टू एक्च्वल आवर्स अगर समझ में आया आपको श्रम लागत विच्रण का वह बाग श्रम लागत जो विच्रण है आपका लेबर कोस्ट वेरियंस जो पिछली क्लास में उनके डिसकस किया था उसमें प्रमापदर जो इस्टेंडर्ड रेट्स और एक्च्वल रेट्स के अंतर के कारण उत्पन होता ह है अगर यह पॉजिटिव है तो हम फेवरेबल मानेंगे और अगर यह नेगेटिव है तो इसे हम एड़र्स मानेंगे अब क्यों उत्पन होता है लेबल रेट्स क्यों उत्पन होता है जब अधिक या कम दर्पर मजदूरी का बुपतान हो वितन संक्लाओं में परिवर्थन हो नाइस मिकों की भरती हो मजदूरी पुपतान पतिती में परिवर्थन हो अधी समय मजदूरी यानि मतलब अधीक समय तक मजदूरी ओवर टाइम जिसे हम कहते हैं वो देना पड़े इन सब कार्णों के कारण उत्पन होता है फिर बात करते हैं दूसरा लेबर एफिए सेंसी वेरियंस लेबर एफिए सेंसी वेरियंस यह क्या होता है श्रम लागत विचरण लेबर कोस्ट वेरियंस का वह भाग जो प्रापत उत्पादन के लिए जो स्टेंडर्ड्स आवर्स होते हैं और जो एक्चुल आवर्स है अंतर के कारण उत्पन होता है एक्चुल आवर्स और स्टेंडर्स आवर्स के अंतर के कारण उत्पन होता है फाद मुला अगर आप लिखेंगे तो उसको आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा लेबर एफिए सी वेरियंस इस इक्वल मॉल्टिप्लाइबाई इस्टेंडर्ड रेट इस्टेंडर्ड आवर्स माइनस एक्ट्वल आवर्स इंटू इस्टेंडर्ड रेट्स वही अगर यह पोजिटिव होता है तो उसे हम पेवरेबल मानेंगे अगर यह नेगेटिव होता है तो उसे हम एड़र्स मानेंगे अब यह उत्पदी क्यों होता है इसके क्या कारण है अधिक या कम कुशल श्रमिकों की नियुक्ति कठोर या शितिल अचानक जो नेरिक्षन करवाया वह बहुत ज्यादा इस्टिक्ट लोग आगे या बिल्कुल कम जोर आगये तो उससे भी कई बार गड़ बड़ी होने के चांस होता है मशीनरी और यांत्रों की किस्म में परिवर्तन हो गया उत्पादन पर क्रिया में सुदार या खराबी हो गई है सामगरी की किस्म में परिवर्तन हो गया ऐसे अनेक कारण है जिनके कारण एक छोटा सा एक्जाम्पल देख लेते हैं जैसे कोई प्रोड़क्ट है एक्स उसके उत्पादन है तू पांच जो आवर्स है पांच गंटे प्रती कई यूनिट अनुमानित है उसके प्रोड़क्शन में पांच गंटे लगने की एक अनुमान है अब क्या होगा वही आगे बात करें और इसकी जो रेट है वह 25 रुपर प्रती आवर्स रुपीस को रुपीसा इन से दिखाएं तो 25 रुपे प्रती गंटा किसी मंत में एक जार इकाईयों का यूनिट्स का उत्पादन किया गया लेकिन टाइम लगा कितना टोटल टाइम लगा हमें चेजर आवर्स और पेमेंट जो रेट रही रेट जो रही वह रही बीस रुपे प्रती आवर्स अब आपको लेबर कोस्ट वेरियंस निकालना है सवाल समझे आगया लेबर कोस्ट वेरियंस का फॉर्मूला है इस्टेंडर्ड आवर्स इंटू इस्टेंडर्ड रेट्स माइनस एक्ट्वल आवर्स इंटू एक्ट्वल रेट्स इस्टेंडर्ड आवर्स हैं कितने हैं यह वाला पॉर्शन है इस्टेंडर्ड का और यह वाला पॉर्शन है एक्ट्वल का तो इस्टेंडर्ड आवर्स कितने हैं तो इस्टेंडर्ड आवर्स आपको बताए हमने पांच गंटे लगे प्रती काई ठीक है तो स्टेंडर्ड आवर्स कितनी काई का प्रोड़क्शन किया हजार पांच गंटे प्रती काई तो कितना हुआ ठीक है स्टेंडर्ड रेट कितनी बताई हुई हमने यह बताई actual hours कितने है actual hours हमारे यह actual hours लगे into actual rates क्या है वही इसको अगर solo करें तो यह आएगा minus एक पच्चिस एक लाग पच्चिस जार और एक लाग बीस जार एक्वल टू यह कितना है वही पांच जार पोजिटिव या नेगेटिव यह है पोजिटिव तो हुआ शेवरे पाई ओके यह अलग से बताने की जोड़त नहीं है क्योंकि हमने सीधे यही पे कर लिया था standard hours into standard rate sh हमने निकाल लिया था standard hours sh कैसे निकलता है हमने formula में discuss किया था पिछले बाद sh is equal to एक अजार एक अजार क्या है एक्च्वल जो units है उसको जो हमारे hours है उनसे multiply किया तो आपका standard hours आगया अब हमें निकालना है labor rate variance क्या होता है भाई sr minus ar equal to a h लो जी बई standard rate कितनी है 25 actual rate कितनी है 20 actual hour कितने है 6,000 equal to यह आया 30,000 labor rate variance 30,000 और यह है plus में आया तो favorable labor efficiency variance इसका formula है standard hours minus actual hours into standard rate यह क्या है भाई 5,000 minus 6,000 यह आपको पता है दोनों क्या है यह रहा और यह रहा 5,000 इसको इससे multiply किया तो भाई तो यह और इसको किससे करें standard rates 25 यह आया कितना labor efficiency variance कितना हुआ यह minus के 5,000 minus 6,000 into 25 तो कितने बने 25,000 यह क्या है minus के तो यह क्या हुआ भई adverse अब क्या हुआ labor cost variance equal to labor rate variance plus labor efficiency variance तो यह क्या राची है यह देखे आप आप यह आप यह और यह देखोगे तो आप किता आएगा पाच जज़ार मतलब ये ये वाला तो favorable, adverse to total favorable हुआ समझ में आया? ओके